Hey guys, welcome to your channel Stock Market Today. आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक बेहतरीन strategy, बेहतरीन strategy. जी हाँ, हम ट्रेड करने वाले हैं double tops को। double tops हमने सुने होंगे, बहुत कॉमन पैटर्न रहते हैं, बट बहुत कम लोग इनको ट्रेड करते हैं। इसको ट्रेड करेंगे तीन तरीके आपको देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर में, तो प्लीज वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। पहला तरीका रहेगा एग्रेसिव लोगों के लिए जो एग्रेसिव ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं। दूसरा तरीका रहेगा थोड़ा मॉडरेट के लिए, और तीसरा तरीका रहेगा बिल्कुल कंजर्वेटिव लोगों के लिए जो बिल्कुल सेफ ट्रेड करना चाहते हैं। हम इस वीडियो में सीखेंगे कि double tops को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, कैसे श्योर हो कि हाँ ये double top ही है। दूसरा, फिर उसको ट्रेड कैसे करना है। अंत में आपको एक strategy देने वाला हूं जो आपके double tops को ट्रेड करने में आपकी एक्यूरेसी को बहुत ज्यादा हाई इंक्रीज कर देगी, मोर देन 90-95% ले जाएगी। 5% मैं इसलिए छोड़ देता हूं, बाजार है, बाजार किसी के हाथ में नहीं है, बाजार ना मेरे हाथ में ना आपके हाथ में, बाजार में कभी भी कुछ भी संभव है। But if any strategy is giving you success rate if more than 90-95%, you can trust that strategy. तो चलिए देखते हैं, समझते हैं कि double top होता क्या है, कहां फॉर्म होता है, कब फॉर्म होता है और कौन से double top को आप ट्रस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Vipul Kaushik है और मैं Stock Market में पिछले 20 साल से हूं। पिछले 5 साल में 5000 से ज्यादा स्टूडेंट्स को पढ़ा चुका हूं। मास्टर क्लासेस बहुत ही जल्दी रन होने वाली है, जिसकी इंफॉर्मेशन आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे और इंस्टाग्राम पे डेली अपडेट्स के लिए। और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन घंटा दबा दीजिए, तभी हम रोज मिल पाएंगे, नोटिफिकेशन टाइम पे आएंगी और कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस नहीं होगी। और दोस्तों एक और रिक्वेस्ट है, यूट्यूब का एल्गोरिथम ऐसा कहता है कि जो वीडियो के ऊपर लाइक ज्यादा होते हैं, जिसके ऊपर कमेंट ज्यादा होते हैं, शायद वो वीडियो लोगों को पसंद आई होगी। तो अगर आपको लगता है मेरे एफर्ट आपके लिए काम के हैं या और लोगों तक मेरे एफर्ट्स पहुंचने चाहिए, तो प्लीज मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जो भी कमेंट्स होंगे पर्सनली मैं खुद ही रीड करता हूं, कोई टीम के कमेंट्स को रीड नहीं करती है, मैं रीड करूंगा और आपके कमेंट्स को मैं पर्सनली रिप्लाई करूंगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले उठा लेते हैं पेन पेपर ब्लैक बोर्ड उठा लेते हैं, जैसे स्कूल में क्लास होती थी। अब मुझे क्लास की तरह ही आपको पढ़ाना है। समझते हैं कि double top कहां फॉर्म होता है, उसको कब double top कहा जाए। जब प्राइस एक हायर हाई और हायर लो की फॉर्मेशन में जा रहा होता है, मतलब एक अप ट्रेंड में होता है। ये अप ट्रेंड है, this is up trend. Up trend में जाके जब बाजार हाई बनाने में फेल हो जाता है, when the market fails to make another high, या दूसरा हाई पिछले हाई के आसपास ही बनता है, वहां ऐसी कंडीशंस को हम double top कहते हैं। वहां से पूरी पॉसिबिलिटी होती है प्राइस वापस से नीचे गिर जाए। And this is possibility a case of trend reversal also. So इससे क्या सीखा, double top बनेगा at the top of the trend या at the end of the bull trend या अप ट्रेंड। जब अप ट्रेंड खत्म होने वाला होगा तभी ये बनता है। इसको ट्रेड कैसे किया जाए, कुछ एग्जांपल देखने की कोशिश करेंगे, चार्ट के ऊपर चलेंगे, बस समझ लीजिए इसको थोड़ा समाप्त करते हैं कि अप ट्रेंड में ही जब ट्रेंड खत्म होने लगे, अब एग्जॉस्ट होने लगे, वहां पे आपको double top फॉर्मेशंस दिखाई देंगी। अब कैसे आइडेंटिफाई किया जाए देख लेते हैं। अब सपोज कीजिए आप कैंडल स्टिक्स को फॉलो करते हैं, कोई कैंडल फॉर्मेशन होती है, और एक अप ट्रेंड में कैंडल्स कैसी दिखाई देती है, छोटा मोटा विक भी ऊपर हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, या ऊपर नीचे विक्स हो, दोनों तरफ भी कैंडल्स के विक्स हो सकते हैं। अब एक प्राइस ऊपर जा रहा है, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, प्राइस ऊपर जा रहा है, हायर हाई बना रहा है, हायर लो बना रहा है, मतलब अप ट्रेंड की शुरुआत हो रही है। तो पहला इंडिकेशन आपको क्या आएगा, कुछ ऐसा सिनेरियो आपको दिखाई दे कि जब बाजार थकने लगे, कैंडल्स छोटी होते चली आती है, आपको मालूम है, जब बाजार थकने लगे, कोई ऐसा साइन आपको दिखाई दे और आपको लगे कि दो या तीन बार बाजार अपने हाई को फॉर्म नहीं कर पा रहा है, बाजार अपने हाई को ब्रीच नहीं कर पा रहा है, तो आपको क्या करना है यहां पे double top को मार्क करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए, ताकि आप उसको बिल्कुल भी फेल ना हो, इसको समझ लीजिए, इसको चार्ट पे भी देखने की कोशिश करेंगे। जो विक थी हमारे हाई की, सपोज इस ट्रेंड में एक विक बना, किसका, हाई कैंडल का, हाईएस्ट कैंडल, क्योंकि यहां पे अगर इसको देखेंगे तो एक अप ट्रेंड जा रहा था और यहां से थोड़ा सा ट्रेंड ने रिवर्स करना शुरू किया। अगर मैं इसको थोड़ा सा कलर चेंज करने की कोशिश करूं तो यहां से ट्रेंड ने रिवर्स करना स्टार्ट किया। तो if you are talking about this candle which was the highest candle, तो यहां पे आपको क्या करना है, जो हाईएस्ट कैंडल की विक है वहां से देखिए इस हाईएस्ट कैंडल की बॉडी के ऊपर में एक जोन ड्रॉ करना है, मतलब आपको एक रेक्टेंगल उठाना है, एक जोन ड्रॉ करना है, कहां पे, विक और candle. If if this was the candle and this was the wick and this was the body, तो बेसिकली हाईएस्ट बॉडी का हाईएस्ट एंड विक का हाईएस्ट को मार्क करते हुए आपको एक जोन ड्रॉ कर लेना है। अब ये जोन कैसे काम करेगा आपके लिए, this zone is very very important for you guys. अगर प्राइस इस जोन के ऊपर में क्लोजिंग दे देता है, अगर क्लोजिंग यहां पे आ जाती है तो this is not the double top, this is the failure of the double top. But अगर ये क्लोजिंग, ये विक इसके ऊपर जा सकती है, विक दो तीन बार ऊपर जा सकती है, कोई कैंडल इसको ट्राई करने की कोशिश कर सकती है, बट अगर विक बन रही है, बॉडी इसके अंदर ही रह रही है या इसके नीचे ही रह रही है, तो that means this zone is acting as a demand zone, no, this is acting as a supply zone. मतलब यहां पे फर्दर बाइंग प्रेशर है या नहीं? बाइंग प्रेशर नहीं है, मतलब ऊपर से सेलिंग आ रही है। तो this zone is getting failed to breach, यहां से ऊपर नहीं जा रहा है। तो यहां पे there is a possibility कि यहां से प्राइस फिर वापस नीचे फॉर्म होने लगेगा। तो this is the major double top. और जनरली double tops को लोग एम की फॉर्म में, एक लेटर एम की फॉर्म में देखते हैं कि जब बाजार एक नियर बाय दो एक जैसे हाई बनाता है उसको फेल कर जाता है ब्रीच करने के। तो this is the definition of double top. I hope you can identify this. तो इसको कैसे समझना है और इसको एक्यूरेट कैसे कर सकते हैं, बने रहिए, देखेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो, थोड़ा लंबा हो चलेगा, इंफॉर्मेटिव वीडियोस लंबी होती है, मजाक थोड़ी ना है। तो यहां पे आप देखने की कोशिश करते हैं कि हम double tops को ट्रेड कैसे कर सकते हैं। जो तीन तरीके हमारे होंगे, एक रहेगा, फर्स्ट रहेगा एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए, दूसरा हमारा रहेगा मॉडरेट के लिए, और तीसरा रहेगा एकदम उन लोगों के लिए जो भैया डरते हैं, बिल्कुल कंजर्वेटिव है, कंजर्वेटिव अप्रोच से काम करना चाहते हैं। अभी कौन कौन से तरीके हो सकते हैं समझ लेते हैं। अब मान लीजिए ये बाजार ने एक फॉर्मेशन दी, अप ट्रेंड में था, और ये हमारा हमने जोन मार्क कर लिया, ये जोन हमने मार्क कर लिया कि भैया ये हमारी विक थी और ये हमारी किसी कैंडल की बॉडी थी, this was the high. उसके बाद में, उसके बाद से किसी भी कैंडल ने इस जोन को हाई नहीं किया। तो पहला एग्रेसिव तरीका क्या हो सकता है? पहला एग्रेसिव तरीका है कि जो lower part of the zone है, ध्यान से देखिए, जो lower part of the zone है मतलब जो बॉडी है, जैसे ही इस बॉडी के नीचे में एक रेड कैंडल बनती है, रेड कैंडल कैसी बनती है, कलर देख लेते हैं थोड़ा सा, अगर ये रेड कैंडल अगर यहाँ पे आपकी बन जाती है इसके नीचे में, तो आप यहाँ ट्रेड ले सकते हैं। This is the aggressive trade, मैं लिख देता हूं, this is for the aggressive trading. ये एग्रेसिव ट्रेड वालों के लिए ये एक जोन रहेगा। मतलब दोबारा से बोलता हूं, बाजार ऊपर गया, उस जोन को ब्रीच नहीं किया, कोई भी कैंडल की क्लोजिंग, कोई भी प्राइस की क्लोजिंग उसकी अपर लाइन से ऊपर नहीं आई है, यहाँ पे कोई क्लोजिंग नहीं हुई है। और जो इस जोन की जो बॉडी थी, ये जो बॉडी थी, दिस बॉडी, दिस पार्ट, अगर इस लाइन की बात करें, जैसे ही कोई रेड कैंडल इसके नीचे फॉर्म होती है, यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं, यहाँ पे आप एग्रेसिव ट्रेड कर सकते हैं। और this will be your upper line will be stop loss. Stop loss क्या रहेगा? क्लोजिंग इसके ऊपर होनी चाहिए, क्लोजिंग इसके ऊपर होनी चाहिए, क्लोजिंग रहती है तो that should be your stop loss for the this aggressive trade. अब दूसरा, मॉडरेट लोग कैसे काम कर सकते हैं जिनको डर थोड़ा कम लगता है। सपोज कीजिए आपका एक डबल टॉप फॉर्मेशन हुआ। अब डबल टॉप फॉर्मेशन में आप देखेंगे एक तो शोल्डर्स होते हैं, एक नेकलाइन होती है। तो these are the shoulders and these are the neckline. तो जब नेकलाइन ब्रेक हो, यहां पे आप काम कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटजी रहेगी मॉडरेट वालों के लिए। जब नेकलाइन ब्रेक हो उसके बाद आप ट्रेड ले सकते हैं। और तीसरी स्ट्रेटजी क्या सकती है? This was one, this was two and third conservative strategy क्या हो सकती है? Any guesses? तीसरी स्ट्रेटजी उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल कंफर्म होना चाहते हैं, मतलब उनकी कोई भी कैंडल इसके नीचे क्लोज हो, मतलब ये क्लोजिंग नेकलाइन से नीचे होनी चाहिए। अगर कोई कैंडल, पहले तो हम एग्रेसिव थे कि हमने ऊपर ही ट्रेड मारा, सेकंड लेस एग्रेसिव हुए कि हमने नेकलाइन जैसे ही ब्रेक हुई हमने ट्रेड मारा, थोड़े देर वहां वहां भी एग्रेसिव है, भाई बिल्कुल कंजर्वेटिव है भैया, नेकलाइन ब्रेक की ऊपर जा सकती है, डर लग रहा है, तो कोई ऐसी रेड कैंडल बिल्कुल जब नेकलाइन के नीचे में क्लोज हो तो आप यहां पे ट्रेड ले सकते हैं। तो गाइस ये तीन तरीके हैं double tops को ट्रेड करने के। I hope ये समझ में आ रहा है। अभी देखते हैं आगे और क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है। ब्यूटीफुल एक स्ट्रेटेजी बना के दे रहा हूं आपको double tops को ट्रेड करने के लिए। प्रैक्टिस कीजिएगा, बैक टेस्ट कीजिएगा, एंजॉय कीजिएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आ रही है तो अभी लाइक कीजिए, अभी लाइक दबाइए ताकि मैं भी मोटिवेट हो सकूं। So now the final combination, the strategy which I which I want to give you is, अगर आप double tops में ट्रेड कर रहे हैं और साथ में स्पेलिंग पे हो जाएगा, स्पेलिंग कभी कोई गलत हो सकती है, यहां पे double tops के साथ में आपको आरएसआई का डाइवर्जेंस, आपने आरएसआई की डाइवर्जेंस की वीडियोस मेरे चैनल पे देखी होंगी। आरएसआई के डाइवर्जेंस क्या पहले समझ लेते हैं। जब प्राइस तो एक नया हाई बना रहा है, मान लीजिए ये जोन हमारा आरएसआई का है जो आप नीचे RSI relative strength index plot करते हैं, और आरएसआई भी ऊपर जा रही थी, बट आरएसआई ने नीचे आना शुरू कर दिया, मतलब प्राइस तो ऊपर जा रहा है, प्राइस की डायरेक्शन ऊपर में है और आरएसआई की डायरेक्शन हमारी नीचे की तरफ जाए, तो दिस इज द डाइवर्जेंस। तो अगर आरएसआई ने डाइवर्जेंस दे दिया है और वहां पे आके अगर आपका डबल टॉप फॉर्म होता है तो this is the perfect double top which you can actually trust. तो यहां पे आप इसको ट्रस्ट कर सकते हैं। चलिए चार्ट पे देखने की कोशिश करते हैं क्या कोई ऐसा एग्जांपल दिखाई देता है जिससे आपको और अच्छे समझ में आ सके। गाइस आपके सामने एनआरबी बियरिंग का चार्ट ले रहा हूं, ये मेरा फेवरेट स्टॉक रहा है जो मैंने बेस्ट स्टॉक डिलीवरी में भी आप लोगों को दिया था, बहुत ही इंटरेस्टिंग। अगर हम इस पार्ट की एरिया की बात करने की कोशिश करें तो क्या हम इसको एक डबल टॉप फॉर्मेशन मान सकते हैं? जी हाँ, मान सकते हैं, क्योंकि प्राइस ने यहाँ पे टॉप बना के, डबल टॉप बना के ब्रीच किया और उसके बाद एक अच्छी खासी आपको रैली दी, यहां तक के लिए वो एक आपको रैली दे पाया, यहां तक आपको एक स्विंग मिली। double tops बेसिकली स्विंग के लिए बहुत ही परफेक्ट रहते हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं कि इसको हम आइडेंटिफाई कैसे करें। अगर हम इस चार्ट को देखने की कोशिश करें, ये चार्ट है कैसा, कैसे डबल टॉप को मार्क किया जाए, देखिए समझने की कोशिश करते हैं। अब यहां पे प्राइस, मैंने आपको क्या कहा, जब एक स्विंग हो रहा है, ये अगर इस कैंडल की बात करें, इस कैंडल की, यहां इस कैंडल की अगर बात करें, हमें ये हाई था यहां पे, तो मैंने आपको क्या कहा था, एक आपको जोन ड्रॉ करना है विक को पकड़ के और साथ में उसकी बॉडी को पकड़ के, तो दिस इज दी जोन. ये जोन जब बन जाता है तो अब यहां पे कोई भी कैंडल इसके ऊपर क्रॉस नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल क्लोज नहीं हो रही है, दोबारा पेनिट्रेट कर सकती है, पेनिट्रेशन हुई है, और ये डबल टॉप फॉर्मेशन हमारा परफेक्ट हमारा। अब यहां पे ट्रेड कैसे लेंगे गाइस, देखिए अब एक तो आदमी है कैसे काम करेगा, जैसे ही यहां से first red candle, this first red candle is formed, जैसे ही ब्रीच करने की कोशिश की जोन में बाहर आई, दोबारा से देख लीजिए, क्लीन एंड क्लीन कर देता हूं, ये हमारा डबल टॉप रहा, ये हमारा जोन रहा। मैंने आपको क्या कहा कि जब दोबारा से रीटेस्ट होके यहां से शुरुआत हुई, यहां से शुरुआत हुई, रीटेस्ट होने के बाद में जब इसने फेल किया के ऊपर क्लोज नहीं हुई, तो फर्स्ट रेड कैंडल के ऊपर आप ट्रेड ले सकते हैं, अच्छा खासा रिवार्ड आपको मिल सकता है। दे रहा एग्रेसिव ट्रेड। दूसरा, इसी को अगर कंजर्वेटिव लोग कैसे, लेस कंजर्वेटिव बेसिकली थोड़ा लेस लेस एग्रेसिव मुझे कहना चाहिए, लेस एग्रेसिव लोग कैसे ट्रेड लेंगे, ये मेरा जोन था और ये मेरी नेक लाइन है, this is the neck line. तो नेक लाइन जैसे ही ब्रेक हुई तो इस कैंडल पे लोग ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। तो तीन तरह के ट्रेड हो गए, दो तरह के ट्रेड अभी हुए हैं। पहला ट्रेड इस कैंडल पे हुआ, ये पहला ट्रेड रहा, दूसरा कैंडल, दूसरा ट्रेड हमारा इस कैंडल पे हुआ, तीसरा जो बिल्कुल कंजर्वेटिव है, नेक लाइन के बिल्कुल ब्रेक होने के उसके नीचे क्लोजिंग पे है, नेक्स्ट कैंडल के ऊपर में यहाँ पे थर्ड ट्रेड रहा, उसके बावजूद भी आपको अच्छे खासा रिवार्ड यहाँ पे मिल रहा है। तो गाइज आई होप ये आपको समझ में आ रहा होगा। मैं आपको अगर आप कहें तो फिर से रिवाइज कर देता हूं। गाइस इसको मार्क करने का तरीका समझ लीजिए, आप अपना रेक्टेंगल उठाएंगे, आप ये बॉडी के हाई और बॉडी की विक को मार्क करते हुए आप अपना एक रेक्टेंगल फॉर्म कर देंगे। तो this is the zone, this is the zone Which is marked. अब देखिए यहाँ पे कोई कैंडल ऊपर भी जा रही है, जा सकती है, बट क्लोज नहीं हुई है, क्लोज नहीं हो रही है, तो इसका मतलब ये कि हमारे पास एक चांसेस है, हम समझ सकते हैं। अब यहाँ पे जैसा मैंने आपको कहा था, अगर हम आरएसआई को इसमें ऐड कर दें तो क्या आरएसआई हमारे लिए वंडर का काम करती है? चलिए देखते हैं, समझते हैं कि आरएसआई हमारे लिए कैसे काम कर सकती है। यहाँ पे हमको आरएसआई लगाना देखते हैं कि क्या हमें रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स का हमें डाइवर्जेंस यहाँ पे मिला था। Look at this guys, look at this. Now, when we are actually talking about the M formation, the double top formation, you see price is either making a new high or a kind of same highs, but on the same time RSI का डाइवर्जेंस आपके पास आ गया है। तो जब डाइवर्जेंस भी आपके पास में है, साथ में पेनिट्रेशन भी नहीं हो रहा है इस जोन का, यहाँ भी फेल नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो सेलिंग स्टार्ट हुई है, you can trust this selling. ये सेलिंग आपके ट्रस्ट के लिए बहुत जरूरी है। गाइस मैं आपको एक चीज कह सकता हूं कि अगर आप double tops के ऊपर मास्टरी कर लेते हैं, समझ जाते हैं, इसके ऊपर बहुत सारी बैक टेस्टिंग कर लेते हैं, तो बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी है। और बहुत सारी चीजें ऑप्शन चेन को भी कंफर्म करना चाहिए, प्राइस सेक्शन को और डिटेल में देखना चाहिए। But if you really want to practice double top strategy तो this is the video for you guys. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बेल नोटिफिकेशन हिट करना ना भूलें ताकि सभी नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। एंड गाइस नॉलेज पे सबका अधिकार है, अपने दोस्तों में, अपने सोशल मीडिया सर्कल्स पे इस स्ट्रेटजी को शेयर करना ना भूले। पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा, इंप्रूवमेंट का स्कोप होगा तो उसको भी इंप्रूव जरूर करेंगे। मिलते हैं किसी और नई स्ट्रेटजी, किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ फॉर you. जय हिंद, जय भारत।